इससे संबेलर में शिर्कत करने के लिए इसलामबाद पहुंचे भारती विदेश मंतरी अज़र शंकर 9 साल बाद किसी भारती विदेश मंतरी का पहला पाकिस्तान दौरा आज से दो दिन तक पाकिस्तान में रहेंगे विदेश मंतरी महाराष्ट्र और जार्खण में चुनाव की तारीकों का एलान महाराष्ट्र में एक ही चरण में 20 नवंबर को वोटिंग तो जार्खण में 13 और 20 नवंबर को ढाले जाएंगे वोट 23 नवंबर को होगी काउंटिंग यूपी की नौ सीटों पर 13 नवंबर को उप्चुनाव वाइनाड में भी 13 नवंबर को होगा लोग सभा उप्चुनाव तो वही के दारनाथ में 20 नवंबर को होगा विधान सभा उप्चुनाव 23 नवंबर को ही आएंगे सभी चुनाव की नतीजे महराष्ट में महायूती की सीटों का बट्वारा तैप 150 से 107 सीटों पर चुनाव लड़ेगी बीजेपी कोर्गूर्प की मीटिंग में 90 फीसद सीटों पर कैंडिडेट तै अजित ववार को मिल सकती है 40 से 45 सीटे पिये मोदी ने भारत मंडपम में डबलू टी ऐसे 2024 का किया उद्गाटन बोले टेलीकॉम और संबंदि टेक्नोलेजी के मामले में अग्रणी देशों में से एक है भार